नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Examo में। तारीख है 30 जनवरी और आज के फटाफट के Current Affairs में लेकर आ गया हूं। आज के जो Current Affairs है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, because कम से कम तीन इंडेक्स आज हम लोग पढ़ेंगे और जब भी आप इंडेक्स से Current Affairs पढ़ते हैं तो वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो पूरा बनाए रखिए, रहिए ना बेखबर, रहिए मेरे साथ, है ना, हर मिलेगी हर खबर यहां पर। तो जिंदा हो तो ताकत रखो बाजुओं में, जिंदा हो तो ताकत रखो बाजुओं में, लहरों के खिलाफ तैरने की, क्योंकि लहरों के साथ बहना लाशों का काम है। कहने का मतलब यह है सिंपल सा कि अगर आपके पास कोई परेशानी आ रही है, कोई मुसीबत आ रही है, कोई दिक्कत आ रही है, तो समझिए कि आप जिंदा हैं। जिस दिन आपकी परेशानियां खत्म हो जाएंगी ना, उस दिन आप समझ लीजिएगा कि आप मर गए, फिर कुछ करने के लिए आपके पास बचेगा नहीं। हर आदमी कंफर्ट जोन में जाना चाहता है, हर आदमी यही चाहता है कि उसकी जिंदगी स्मूथ हो। लेकिन यकीन मानिए कि अगर आपकी जिंदगी एकदम स्मूथ हो जाए, उसमें कोई भी परेशानी ना रहे, कोई भी दिक्कत ना रहे, तो आप अपने आप को अपग्रेड करना बंद कर देते हो, आप अपने आप को अपडेट करना बंद कर देते हो, आप प्रयास करना बंद कर देते हो। जिस प्रकार से अगर आप बहुत दिनों तक एक्सरसाइज ना करें, कोई फिजिकल वर्कआउट ना करें, तो आपका शरीर कमजोर हो जाएगा। बहुत दिनों तक कोई पजल ना लगाएं, बहुत दिनों तक कोई ऐसा काम ना करें जिसमें ब्रेन का यूज हो रहा हो, तो आपका दिमाग कमजोर हो जाएगा। उसी प्रकार से जीवन भी है कि अगर आप इसे प्रयोग नहीं करेंगे तो यह नष्ट होने की कगार पे चला जाएगा। तो अगर मुश्किलें हैं, परेशानियां हैं, आप कंफर्ट जोन में नहीं है, तो यही जीवन है। इसकी परिभाषा यही समझिए। जब आपको लगे कि नहीं मेरे साथ कुछ ज्यादा ही परेशानियां आ रही हैं, तो मैं आपके साथ ज्यादा परेशानियां इसलिए आ रही हैं क्योंकि ऊपर वाला चाहता है कि आप बहुत बेटर बनो, आप और ज्यादा प्रयास करो। क्योंकि हर रात के बाद एक सुबह आती है, हर परेशानी के बाद एक अच्छे दिन आते हैं। ये साइकिल चलता रहता है। पर्सनल एक्सपीरियंस से कह रहा हूं, ये हमेशा होता रहता है। तो आइए करते हैं पिछले दिनों के Current Affairs का थोड़ा सा रिकैप। वीडियो को थोड़ा सा कर दीजिए शेयर, और अगर लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए। National company law appellate tribunal की अभी हाल ही में चेन्नई पीठ की उद्घाटन किया गया और दिल्ली के अलावा यह दूसरी पीठ है इसकी। इसका उद्घाटन किसने किया? निर्मला सीतारमन जी ने। हाल ही में किस पूर्व भारतीय फुटबॉल टीम के गोलकीपर का निधन हो गया? प्रशांत डोरा। एक अनोखी पहल, पहली यंग रीडर्स बोट लाइब्रेरी कहां लॉन्च की गई है? वेस्ट बंगाल पे हुगली नदी में चलाई जाएगी। हां, आज कुछ ज्यादा ही ठंड है। रिपोर्ट के अनुसार भारत में 1000 से अधिक बड़े बांध 2025 में 50 साल या इससे ज्यादा पुराने हो जाएंगे। ये किसने, ये रिपोर्ट किसने जारी की है? यूएन ने, यूनाइटेड नेशन ने। गणतंत्र दिवस परेड में आयोजित किस राज्य की झांकी को पहला स्थान मिला है? तो वो है उत्तर प्रदेश। यहां पर एक चीज और नोट कर लीजिएगा कि बायोटेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट बायोटेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट, इसकी झांकी को विभागों की श्रेणी में पहला पुरस्कार मिला है। डिपार्टमेंट की जो टैबले होते हैं उसमें इसको पहला पुरस्कार मिला है in the department category. Biotechnology department यानी हिंदी में बोला जाए तो जैव प्रौद्योगिकी विभाग, कहीं पर नोट करना हो तो कर लीजिएगा, अदरवाइज यहां पर तो लिखा ही रहेगा जैव प्रौद्योगिकी विभाग। मेरा तो हाथ ही नहीं चल रहा है यार, एकदम जाम हो गया। हाल ही में किस राज्य ने लिंग समानता के लिए जेंडर पार्क स्थापित किया है? तो वह है केरला। भारत के पड़ोसी देशों को कोविड 19 टीके गिफ्ट करने के लिए किस पहल की शुरुआत की है? अभी एक इंडेक्स आया है, बड़ा मजा आएगा, उसको बताऊंगा तो मैं। वैक्सीन मैत्री। हम दुनिया को हम दुनिया को टीकाकरण बांटते फिर रहे हैं और अपने घर में खुद ही हालत खराब है। ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 की रैंकिंग में जियो विश्व का कौन से नंबर का ब्रांड बन गया है? पांचवा। नंबर एक पर कौन है? नंबर एक पर है कौन है? पहले आपको बताया था कि कल वर्ल्ड का सबसे नंबर एक ब्रांड कौन बन के आया है, वो आपको बताया है कल मैंने, लिखकर बताइए। एस्टोनिया में 2019 का संसदीय चुनाव जीतने के बाद पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बन गई हैं? तो पहली महिला प्रधानमंत्री बन गई हैं काजा कलास। जी नहीं, पहला ब्रांड जो है, है वो है वी चैट। टीसीएस जो है वो तीसरे नंबर पर आया है इन IT industry. ये नहीं पूछा जाएगा यार, यही पूछा जाएगा कि कौन से नंबर पे जियो चल रहा है, पांचवें नंबर पे। वी चैट है भाई पहला ब्रांड। दूसरा कौन है? दूसरा है फरारी, मूल्यवान श्रेणी में। और तीसरा कौन है? तीसरा है एसबेर। एसबेर क्या है? ये रशियन बैंक है। और चौथा कौन है? चौथा है कोका कोला। कोका कोला तू, हाँ? मस्त गाना है ये भी। आगे हाल ही में बेस्ट इलेक्टोरल प्रैक्टिस यानी कि बढ़िया चुनावीकरण करने का जो राष्ट्रीय पुरस्कार गया है वो किसको गया है? मेघालय को। अब बारी है आज के Current Affairs की, धमाकेदार Current Affairs है। मोदी जी बहुत सारा चिल्ला रहे हैं, बहुत सारे लोग ये चिल्ला रहे हैं कि भाई भ्रष्टाचार कम हुआ है, भ्रष्टाचार कम हुआ है, लेकिन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट ये बताती है कि भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में 2020 में 180 देशों में भारत का स्थान छियासीवां है। पिछले साल हम 80 नंबर पर थे, इस साल हम 86 नंबर पर पहुंच गए। क्या भारत में भ्रष्टाचार बढ़ा है? जी नहीं, बाकी देशों में भ्रष्टाचार घट गया है, इस वजह से हमारी रैंकिंग पीछे चली गई है। आप कहेंगे नहीं सर आप कुछ मोदी भक्त हैं इसलिए आप ऐसा बोलते हैं। भैया मैं भक्त किसी का नहीं हूं, अपन काम बनता ऐसा इसमें जाए जनता, ऐसा वाला अपना हिसाब किताब है। अगर कोई भी कोई भी राजनीतिक पार्टी ऐसा करती है कि वो किसी भी को भी नुकसान पहुंचाना चाहती है, देश हित में नहीं काम करती या कुछ भी इस तरह का काम करती है, तो वो मेरी पार्टी नहीं है। मैं भले ही कुछ भी हूं, बीजेपी सपोर्टर हूं या कोई सपोर्टर हूं, ऐसा कुछ है नहीं। बड़े खुले दिल का व्यक्ति हूं, किसी को भी वोट कर देता हूं। अब तक मैंने जितने भी वोट डाले उसमें पता नहीं किसको किसको डाल दिए। तो भारत का स्थान जो है वो 86 नंबर पर है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल में, भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में। अब ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने ये रिपोर्ट तो जारी की, पहले नंबर पर कौन है? पहले नंबर पर हमेशा के तरीके जो हैं वो हैं इस बार न्यूजीलैंड और डेनमार्क, संयुक्त रूप से 88 के स्कोर पर पहला स्थान हासिल किया है। सबसे निचले स्थान पर अगर देखा जाए तो सोमालिया और दक्षिण सूडान है जिनका स्कोर 12 है और ये एक स्थान पर सबसे निचले पायदान पर आए हैं। भारत जो है बुर्किना फासो, मोरक्को, पूर्वी तिमोर, त्रिनिदाद, टोबैगो और तुर्की के साथ संयुक्त रूप से अपना स्थान साझा कर रहा है। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स ये बताता है कि आपका स्कोर कितना है। अगर आपका स्कोर जीरो है इसका मतलब आप सबसे करप्ट देश हैं। अगर आपका स्कोर हंड्रेड है तो मतलब आप सबसे बढ़िया देश हैं, आपके यहाँ करप्शन बिल्कुल भी नहीं है। पिछली बार भारत का स्कोर 40 था, तब उसकी रैंकिंग 80 थी। इस बार भारत का स्कोर 41 है और 86 है, यानी कि भारत में जो भ्रष्टाचार है वो थोड़ा सा बढ़ा है और जिसके एक पॉइंट बढ़ा है, जिसकी वजह से जो भारत में भ्रष्टाचार रैंकिंग में जो उसका रैंक है वो 86 नंबर पर पहुंच गया है। अब आप पाकिस्तान की भी बात कर लीजिए, पाकिस्तान इसमें 124वें नंबर पर है। कौन से नंबर पर? 124 पोजीशन पर। इसके अलावा ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के बारे में आपको बता दें, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल बर्लिन यानी कि जर्मनी की एक कंपनी है, ये एक नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, एनजीओ है, जो 1993 में फाउंड किया गया था। वर्तमान समय में चेयरपर्सन है डेलिया फेरारो रूबियो। नहीं भी याद करेंगे कोई दिक्कत नहीं, बस ये याद रखिएगा है कहां का ये, ये जर्मनी का है, इतना याद रखिएगा। और अभी कुछ इंडेक्स जारी हुए, जैसे कि कल ही एक इंडेक्स जारी हुआ था ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021। इसमें भारत की रैंकिंग 5 की जगह 7 हो गई है और यहां पर जापान की जगह कौन आ गया है? सोमालिया आ गया। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात करें तो 129 पोजीशन है, नॉर्वे जो है वो पहले नंबर पर है। इसके अलावा ग्लोबल हंगर इंडेक्स जरूर याद रखिएगा, 94 पोजीशन पर चल रहे हैं हम लोग। ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स अभी जारी हुआ था तो इसको भी जरूर याद रखिए, 111वीं पोजीशन है भारत की, जबकि न्यूजीलैंड जो है वो पहले स्थान पर है। ठीक है, हाँ जी, हाँ ये बात तो है, सब करप्ट हैं भाई, गवर्नमेंट की तो बात ही नहीं कर सकते। अभी आप, मैं बोलूं कि अगर मेरे को थोड़ा सा करप्शन का मौका मिलेगा तो मैं कर ही दूंगा, मतलब मैं लिटरली बता रहा हूं। अभी मैं अक्सर वैसा करता नहीं हूं, लेकिन अभी क्या हुआ कि हाल ही में मेरी मोटरसाइकिल रोक ली गई, सारे कागज पूरे थे, लेकिन आ, एक दिन पहले ही, दो दिन पहले ही ये हुआ कि इंश्योरेंस एक्सपायर कर गया। फिर हम सोचे कि दो दिन बाद करा लेंगे, तीन दिन बाद करा लेंगे, कराते कराते अचानक से जब तक इंश्योरेंस था तब तक गाड़ी कभी चेक नहीं हुई, मोटरसाइकिल थी, मोटरसाइकिल कभी चेक नहीं हुई, और अभी चेक हो गई। चेक हो गई तो मुझे सौ रुपए देने पड़े। मैंने खुद किया भ्रष्टाचार, अब क्या करूं, मुझे लगा कि हजार रुपए जाएंगे, इससे बढ़िया सौ ही रुपए देके निकल लेते हैं। अब मैंने गलत किया, अंदर अंदर मैं कोस रहा था, लेकिन मुझे लगा कि यार मैंने नौ सौ रुपए बचा लिए हैं, वो भी मुझे लग रहा था। तो अब ये भी बात है कि पुलिस वाले लेते हैं तो हम देते हैं, और हम देते हैं तो पुलिस वाले लेते हैं, तो यही पूरा सिस्टम चल ही रहा है। इसको जरूर एक बार पूरा पढ़ लीजिएगा। अगली जानकारी है एक और इंडेक्स, ऑस्ट्रेलिया स्थित सिडनी, ऑस्ट्रेलिया में सिडनी में स्थित एक लोवी इंस्टीट्यूट है। उन्होंने कोविड 19 से जिस तरीके से देशों ने प्रतिक्रिया दी है, जिस तरीके से कोविड 19 के प्रति रिस्पॉन्स दिखाया, number of death, number hundred number of cases, कितना जल्दी हुए, कितनी तेजी से हम रिस्पॉन्स कर रहे थे, क्या-क्या चीजें हम कर रहे थे, उसमें भारत अट्ठानवे देशों के श्रेणी में छियासीवें नंबर पर है। यानी कि हमारी जो प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स है वो बिल्कुल ही घटिया है। हम कोविड 19 के लिए जो रिस्पॉन्स कर रहे थे वो विश्व के कई देश, यानी कि पिचासी देश हमसे अच्छा कर रहे थे, इस पे रखा गया है। कोविड 19 प्रतिक्रिया पर सार्वजनिक रूप से उपलब्ध तुलनीय आंकड़ों के आधार पर इस देशों को स्थान दिया गया था। सबसे बढ़िया तरीके से कौन निपटा है? सबसे बढ़िया तरीके से फिर न्यूजीलैंड, वियतनाम, ताइवान, ये टॉप थ्री हैं जिन्होंने सक्सेसफुल हैंडल किया है, यानी सबसे बढ़िया तरीके से हैंडल किया है न्यूजीलैंड में। भाई न्यूजीलैंड में ये कौन है, सत्ता में कौन है न्यूजीलैंड में जो बढ़िया इतना काम कर रही है, कर रही है कि कर रहे हैं, जैसा भी आपको पता हो। न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री कौन है ये जरूर बताइए। न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है ये भी बता दीजिए। तो the pandemic while Thailand, Cyprus, Rwanda, Iceland, Australia, Latvia, Sri Lanka भी टॉप टेन के अंदर आए हैं। मतलब श्रीलंका भी टॉप टेन में है। और अभी कल ही हमने श्रीलंका को वैक्सीन भेजी है वैक्सीन मैत्री के जरिए। मतलब वो खुद बढ़िया लड़ रहा है, हम उससे कम लड़ पाए। हम बताते रहते हैं कि श्रीलंका ऐसा, श्रीलंका वैसा हो, देखो वो कोविड नाइनटीन से छोटा सा देश होने के कारण बहुत बेहतर तरीके से लड़ रहा है। ठीक है, हाँ, जेसिंडा, जेसिंडा अर्डन है भाई, जेसिका अर्डन नहीं है, जेसिंडा अर्डन है न्यूजीलैंड में वर्तमान समय में प्रधानमंत्री, और न्यूजीलैंड की राजधानी है वेलिंगटन, याद रखना है ना। टॉप पर चल रहा है, दो, दो रैंकिंग में ये टॉप पर आ गया। श्रीलंका भाई भी, ये भी टॉप टेन में आ गया, और हम इनको वैक्सीन भेज रहे हैं। तो सूचकांक क्रमशः मजाक की बातें हैं भाई, वैक्सीन हमें भेजनी चाहिए because उनके वहाँ प्रोडक्शन नहीं है तो हमें वहाँ वैक्सीन भेजनी चाहिए, इसमें कोई बुराई नहीं है, मैं मजाक के तौर पर इसे कह रहा हूँ। न्यूजीलैंड, वियतनाम और ताइवान शीर्ष तीन देश हैं जिसमें सबसे खराब हैंडलिंग में बात देखा जाए तो ब्राजील ने इसको बहुत ही खराब तरीके से हैंडल किया है। और आपको बता दूं यूएस भी इसमें सबसे खराब तरीके से हैंडलिंग करने वाले देशों में आया है। चीन को इस सूची से बाहर रखा गया क्योंकि उसने आंकड़े ही नहीं दिए, उन्हें बताया ही नहीं हमारे यहाँ कितने, बोला हम नहीं बताएंगे, जाओ तुम अपना काम करो जाके। इंडेक्स वाली जो स्लाइड है उसको जरूर एक बार पढ़ लीजिएगा। एक और इंडेक्स, अभी हाल ही में जारी हुआ इंडिया जस्टिस रिपोर्ट, यानी भारत न्याय रिपोर्ट। भारत न्याय रिपोर्ट में पता चला कि हमारे यहां एक जज के ऊपर पचास हजार नागरिकों को फैसला सुनाने के लिए पचास हजार नागरिकों के मामले निपटाने का बोझ है। इसीलिए हमारे जो पेंडिंग केसेस हैं वो बढ़ते ही चले जा रहे हैं। इवन एक पुलिस वाला जो है वो आठ सौ अट्ठावन लोगों की सुरक्षा के लिए है। ये है हमारी सुरक्षा और ये है हमारी न्याय व्यवस्था। पचास हजार सिटीजन यानी पचास हजार नागरिकों पर एक जज। क्या ये आंकड़ा वाकई में इतना बुरा है? नहीं, ये आंकड़ा इतना बुरा नहीं है, लेकिन फिर भी बुरा है। एक स्टैंडर्ड मानक के अनुसार बीस हजार लोगों पर एक जज अपॉइंट होना चाहिए किसी भी देश में, अगर आप न्याय प्रक्रिया सुचारू रूप से चलाना चाहते हैं। तो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट में बनाया बताया गया है कि जो महाराष्ट्र है वो इसमें टॉप पर रहा है, वो बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट रहा। लेटेस्ट इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2003। ये रिपोर्ट हर साल लाई जाती है टाटा ट्रस्ट द्वारा और ये जस्टिस किस तरीके से दिया जा रहा है उस पर आधारित रिपोर्ट है। जो टॉप फाइव में आए हैं उसके अलावा महाराष्ट्र के बाद तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद तेलंगाना, तेलंगाना तेलंगाना के बाद पंजाब और पंजाब के बाद केरला। वन टू थ्री फोर। जबकि 18 मेजर स्टेट यानी कि जो 18 बड़े राज्य हैं जहां की आबादी एक करोड़ एक करोड़ के आसपास है या उससे ज्यादा है, वहां पर देखा जाए तो कर्नाटका, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल और सबसे खराब स्थिति में है न्याय की रिपोर्ट के मामले में उत्तर प्रदेश। तो आपको जरूर याद रखना है टॉप पर कौन है, महाराष्ट्र। सबसे खराब स्थिति में पहुंचा है 18वीं पोजीशन पे उत्तर प्रदेश। जबकि आप स्मॉल स्टेट की बात करें यानी कि छोटे छोटे राज्यों की बात करें जहां पॉपुलेशन एक करोड़ से कम है, वहां पर त्रिपुरा जो है उसने टॉप किया है, इसके बाद सिक्किम और इसके बाद हिमाचल प्रदेश का नंबर आता है। The Centre for Social Justice, Common Cause, Commonwealth Human Right Initiative, Daksh Test Prayas, Vidhi Centre for Legal Policy and How India Lives collaborated to this report. तो ये सारे के सारे मिलकर इन्होंने इस रिपोर्ट को तैयार किया है। इस रिपोर्ट में जो दो खास बातें हैं वो आपको याद रखनी है। ये इस रिपोर्ट का दूसरा संस्करण था। महाराष्ट्र ने टॉप किया है, सबसे खराब स्थिति में उत्तर प्रदेश है। इसके अलावा अगर आप छोटे राज्यों की बात करें तो उनमें सबसे बढ़िया स्थिति में त्रिपुरा है। ठीक है, इतना जरूर याद रखिएगा जी। सनी कुमार कह रहे हैं सर पीडीएफ जो है वो अंग्रेजी में दो। भाई जिसमें लिखी हुई है वही आपको मिल जाएगी, है ना। अब इसको जब ये छप गई तो अब इसको अंग्रेजी हिंदी में करने में कुछ नहीं, जैसी मिलती है भाई जितना जल्दी हो सकता है मैं फास्ट करने की कोशिश करता हूं। वो हिंदी में मिल जाए हिंदी में डाल देता हूं, अंग्रेजी में मिल जाए अंग्रेजी में डाल देता हूं। ना हिंदी से डरो ना अंग्रेजी से डरो, दोनों ही अपनी है, है ना, जिसमें से हिंदी कुछ ज्यादा ही अपनी, तो टेंशन ना लो। अब यहाँ पे कहाँ हिंदी लिखी हुई है। अच्छा मैं अगली न्यूज की तरफ आ गया हूं। जरा ये बताइए ये कौन है, कौन लोग हैं जिनकी तस्वीरें आपके सामने लगी हुई हैं। ध्यान से देखिए, श्री दिनेश कुमार खारा ये चेयरमैन है, लेकिन काहे के चेयरमैन है पता नहीं। श्री सी एस सेट्टू सेट्टी चल्ला श्रीनिवासलू शेट्टी, ये मैनेजिंग डायरेक्टर है, किसके मैनेजिंग डायरेक्टर है पता नहीं। श्री अश्विनी भाटिया मैनेजिंग डायरेक्टर है, पता नहीं किसके हैं। ये कौन है? ये है एसबीआई का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, यानी कि आपके एसबीआई के बोर्ड मेंबर हैं, जिसमें से एसबीआई के जो मैनेजिंग चेयरमैन चेयरमैन है वर्तमान समय में वो है श्री दिनेश कुमार खारा। इन्होंने अभी हाल ही में रजनीश कुमार जी की जगह ली है, दिसंबर में वो रिटायर हुए। अच्छा, दो मैनेजिंग डायरेक्टर खाली पड़े हुए थे, इनको भर दिया गया है। ये दो पद अभी हाल ही में भर दिया है। कौन भरता है इनको? इनको भरती है अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट, यानी कि आपकी नियुक्तियों से संबंधित जो कैबिनेट कमेटी होती है वो इसको भरती है। कौन भरती है? अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट, जिसे एसीसी कहते हैं। एसीसी सीमेंट नहीं, एसीसी कमेटी है। दूसरे दो कौन है? श्री चल्ला श्रीवास श्रीनिवासलू शेट्टी, जिन्होंने अंशुला कांत की जगह ली थी, और श्री अश्विनी भाटिया काफी समय से चल रहे हैं। तो दो नियुक्त किए गए हैं, उनका नाम है स्वामीनाथन जानकी रमन। एम एस स्वामीनाथन से कंफ्यूज मत होना, ये एम एस स्वामीनाथन जो है वो आरबीआई के मैनेजिंग डायरेक्टर थे, वो उन्होंने रिटायरमेंट ले ली। और अश्विनी कुमार तिवारी, अश्विनी कुमार लोहानी नहीं, अश्विनी कुमार तिवारी हैं, याद रखिएगा। तो भारतीय स्टेट बैंक के नए प्रबंध निदेशक के तौर पर स्वामीनाथन जानकी रमन और अश्विनी कुमार तिवारी जी को नियुक्ति की मंजूरी दे दी है। इससे पहले ये एसबीआई में डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर थे, कौन? स्वामीनाथन जानकी रमन। और अश्विनी कुमार तिवारी क्या थे? एसबीआई के सहायक थे और एमडी सीईओ थे। एसबीआई के एक अध्यक्ष होते हैं और चार प्रबंध निदेशक होते हैं, यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं। दिनेश कुमार खारा, दिनेश कुमार खारा वर्तमान समय में अध्यक्ष हैं। इसके अलावा दो एमडी सी एस शेट्टी और अश्विनी भाटिया, और जबकि दो, दो पद अक्टूबर 2020 से खाली थे। एसबीआई की बात करें तो ये भारत का सबसे बड़ा बैंक है, जबकि विश्व का तिरालीसवां सबसे बड़ा बैंक है, यानी कि अगर विश्व में इसकी रैंकिंग देखी जाए तो ये तिरालीसवें नंबर पर आता है। फॉर्चून ग्लोबल 500 लिस्ट में इसे 221वीं रैंकिंग प्राप्त हुई है एज ए ब्रांड। एसबीआई की स्थापना 1 जुलाई 1955 में की गई थी, या मान लीजिए कि कई सारे बैंकों का विलय करके एसबीआई को बनाया गया था। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? मुंबई में है। मुंबई कहां है? महाराष्ट्र में है। वर्तमान समय में इसके चेयरपर्सन कौन है? दिनेश कुमार खारा। अब यहां पर एक प्रश्न स्टैटिक जीके से बनता है कि भाई भारत का सबसे पुराना बैंक कौन सा है? भारत का सबसे पुराना बैंक 1770 में स्थापित किया गया, bank of Hindustan. Bank of Hindustan, जिसको बाद में लिक्विडिफाई किया गया, फिर एक इंपीरियल बैंक बना, फिर उसके बाद मिला विला के एसबीआई बना 1955 में। तो अगर बात की जाए तो भारत का सबसे पुराना बैंक जो अभी तक कार्यरत है वो कौन सा है? वो है पीएनबी। ठीक है, वो है पीएनबी। आ गया अगली जानकारी ध्यान रखिए, पंजाब नेशनल बैंक सबसे भारत का सबसे पुराना बैंक है जो अभी तक कार्यरत है। सरकार द्वारा अभी हाल ही में समुद्री मेगा फौना स्ट्रैंडिंग, ये कुछ दिशा निर्देश हैं, प्रोटोकॉल है, जिसमें समुद्र का जो जीवन चक्र है, समुद्र की जो बायोडाइवर्सिटी है, जैव विविधता है, उसको बनाए रखने के लिए अभी हाल ही में एक national sea turtle action plan जारी किया गया।
National turtle sea action plan क्या है? इसके जरिए जो समुद्र के कछुए हैं, भारत में चार प्रजातियां पाई जाती हैं, हॉकबिल, लेदर बोर्ड, अब वो बताऊंगा अभी, तो ये ऑलिव रिडले, तो चार प्रजातियां पाई जाती हैं जिनके संरक्षण के प्रयास करने हैं, क्योंकि कछुओं को माना जाता है कि ये समुद्र की जो जैव विविधता है उसको बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अभी हाल ही में जो ऑलिव रिडले टर्टल है उसको बचाने के लिए हमारे जो कोर्ट रक्षक, तटरक्षक है, कोस्ट गार्ड है, उन्होंने एक ऑपरेशन शुरू किया था, operation olive. Olive ridley turtle जो है ये हर साल उड़ीसा के गाहिर माथा पर आते हैं, उड़ीसा के गाहिर माथा तट पर आते हैं। ये गाहिर माथा जो है ये ऋषि कुल्या नदी के गाहिर माथा, ये जो है ये ऋषि कुल्या नदी के मुहाने पर है। यहाँ पे वो प्रजनन के लिए आते हैं और इस बार उसके संरक्षण के लिए ऑपरेशन ऑलिव जो है वो शुरू किया गया था, because इसको आईयूसीएन की रेड लिस्ट में डाला गया। और भारत इसमें इंपॉर्टेंस क्यों निभा रहा है? क्योंकि भारत के पास 7500 किलोमीटर, 7516 किलोमीटर लंबी तटरेखा है, यानी समुद्री सीमा है। और ऐसे में भारत बहुत ज्यादा बायोडाइवर्सिटी को कवर करता है। अगर भारत इस तरीके के प्रयास आगे करेगा तो ये काफी इंपॉर्टेंट होंगे। Turtle conservation of India, there are 5 species in Indian water, olive ridley, green turtle, loggerhead, hawksbill and leatherback. Olive ridley, leatherback and loggerhead are listed as vulnerable, यानी कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इनको डाला गया है और ये माना गया है कि ये प्रजाति जो है वो संकटग्रस्त है। जबकि hawksbill turtle is listed critically endangered, यानी कि ये बेहद संकटग्रस्त है और लगभग लुप्त प्राय हो चुकी है। और ग्रीन टर्टल भी इसी रेड लिस्ट में डाला गया है। इनको प्रोटेक्ट, प्रोटेक्शन दिया जा रहा है Indian wild life protection act 1972 के जरिए। इस एक्ट के जरिए इन कछुओं को मारना, इन कछुओं को आ, बेचना एक अपराध की श्रेणी में आता है। अगर आप ऐसा करते हुए पाए जाते हैं तो आपको जुर्माना और सजा दोनों हो सकता है। अब बात कर लेते हैं भाई वर्ल्ड टर्टल डे की। क्या किसी को आइडिया है कि वर्ल्ड टर्टल डे कब मनाया जाता है? विश्व कछुआ दिवस कब मनाया जाता है? कछुए के संरक्षणों को ध्यान में रखते हुए हर साल 23 मई को विश्व कछुआ दिवस मनाया जाता है। इस बार 2020 में इसकी जो थीम रही थी वो एडॉप्ट don't shop, मतलब आप इन्हें पालें लेकिन इन्हें खरीदे नहीं या इनको इनकी दुकान ना बनाएं, इनको बेचे नहीं, ठीक है जी। 15 डेज कंपाइलेशन, भाई हर महीने कंपाइलेशन तो लाता हूं, पूरे 30 डेज का टाइम हो जाएगा भाई, जरूर ले आऊंगा। अच्छा एक चीज और होती है, टर्टल और टर्टाइज में क्या फर्क है? टर्टल और टर्टॉइज में क्या फर्क है? ध्यान रखिएगा, all turtle are tortoise but all tortoise are not turtle. Turtle जो जल में रहते हैं उन कछुओं को कहा जाता है, और टर्टाइज जो जल में नहीं रहते इनके पैर होते हैं और ये थोड़े से सख्त होते हैं, जबकि जो टर्टल होता है वो थोड़ा सा मुलायम मुलायम सा होता है।
अगली जानकारी, केरल में स्थित एक बैंक है धनलक्ष्मी बैंक। इसके निदेशक मंडल ने जेके सिवान को बैंक के प्रबंध निदेशक और सीईओ रूप में नियुक्त करने की अनुमति दे दी है। केरल स्थित शेयरधारकों में 30 सितंबर 2020 को एमडी और सीईओ सुनील गुरबख्शनी के खिलाफ मतदान किया था और फिर उसी साल दिसंबर में ऋणदाता ने से सिवन को नए एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया था। तो जेके सिवान जो है वर्तमान समय में धनलक्ष्मी बैंक के निदेशक मंडल में आ गए हैं। जो लोग भी बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट न्यूज है, बाकी लोग इसे स्किप कर सकते हैं, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। उत्तर प्रदेश की न्यूज है, कानपुर जिले में देश का पहला चमड़ा पार्क स्थापित करने की बात चल रही है। ये पहले भी मैं आपको बचा, बता चुका हूं, कल भी ये चीज चर्चा में थी कि इसके ऊपर बजटीकरण किया जा रहा था, ये योजना कहां पे लगाई जाएगी उसके लिए काफी सारी चीजें की जा रही थी। तो ये कानपुर जिले के रमईपुर गांव में स्थापित की जाएगी और 5,850 करोड़ रुपए से अधिक के निवेश को आकर्षित करने की उम्मीद है। इसमें 20 मिलियन लीटर प्रतिदिन क्षमता का एक प्रभावी ट्रीटमेंट प्लांट भी होगा जो गंगा नदी को प्रदूषित ना करे। मुझे पता है अगर ये रमईपुर गांव पे बनने वाला है तो पक्का ये पांडु नदी को प्रदूषित करेंगे। पांडु नदी जो है कानपुर की एक प्रमुख नदी है और आगे जाके गंगा में मिल जाती है। पांडु नदी एक ऐसी नदी है जो बहुत छोटी नदी नहीं है, पर ठीक ठाक नदी है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ये कानपुर के एक ऐसे इंडस्ट्रियल एरिया से निकलती है जिसका पूरा का पूरा वेस्टेज जो है वो उसमें डालते हैं। किसी जमाने में ये इतनी साफ नदी हुआ करती थी। मैं अपने छोटे की बात याद करता हूं, मैं जब इस नदी के किनारे जाया करता था तो देखता था इसका पानी एकदम साफ होता था। और आज की डेट में मैं आपको इस नदी की स्थिति ये बता दूं कि इसका पानी इतना काला हो चुका है, लिटरली काला है, मतलब ब्लैक कलर, आप समझ लो कि जो ब्लैक कलर होता है उस तरीके का इसका पानी हो गया। इतनी स्वच्छ स्वच्छ नदी को इतनों ने इतना गंदा कर दिया है, कुछ कहने को नहीं। कभी-कभी जब बारिश होती है तो इस नदी का मैनेजमेंट इतना खराब हो गया है कि वहां पर बाढ़ तक आ जाती है। तो ये है, अब ये लोग आ, कुल मिला के पांडु नदी को गंदा करेंगे और पांडु नदी कहां गिर रही है जाके, गंगा में गिर रही है जाके, तो अल्टीमेटली हो गंगा ही गंदा रहेंगे, गंगा ही गंदा गंदी हो रही है। तो ये थोड़ी सी सोचने वाली बात है, पता नहीं देश सरकार क्या कर रही है और क्यों इस बारे में नहीं सोचती कि उस नदी को भी बचाना चाहिए और वो जो इंडस्ट्रियल एरिया है उसका कुछ ना कुछ करना चाहिए। अभी हाल ही में अगर मान लीजिए आपको कोई क्रीम आप लेके आते हो, उसमें लिखा है कि आप इस क्रीम को लगाने से गोरे हो जाओगे और आप क्रीम को लगाने से गोरे नहीं होते, तब आप क्या करोगे? इस विज्ञापन की शिकायत कहां करोगे? या मान लीजिए कोई भी कंपनी कोई वायदा करती है और भ्रामक विज्ञापन आपको बताती है कि ये लीजिए आप खाइए और आपकी बॉडी बन जाएगी, आपकी बॉडी नहीं बनती है, तो आप किसके लिए किससे शिकायत करोगे? तो यहां पर आप अपनी शिकायत कर सकते हो। यह है भारतीय विज्ञान मानक परिषद यानी कि advertising standard council of India. तो भ्रामक विज्ञापनों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए उपभोक्ता कनेक्ट पहल शुरू की है और इसका नाम रखा है चुप मत बैठो। यह अभियान एएससीआई ट्रस्ट द्वारा विज्ञापन रिपोर्ट 2020 के निष्कर्षों से प्रेरित है, जिसमें बताया गया कि केवल 10% उपभोक्ता ही अपनी हक के बारे में जानते हैं और बताते हैं लोगों को। जी तो ASCI की बात की जाए तो advertising standard council of India, मुख्यालय मुंबई में है। रोहित गुप्ता वाइस चेयरमैन है। इसकी स्थापना 1985 में की गई थी। The advertising industry standard council of India ये 1985 में डेवलप की गई थी। ये सेल्फ रेगुलेटरी वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन है जो लोगों को आ, आप मान लीजिए अगर कोई भ्रामक विज्ञापन देखते हैं तो इनके जरिए आप शिकायत कर सकते हैं। अगली जानकारी, लार्सन एंड टुब्रो को भाई जो 7000 करोड़ रुपए का ऑर्डर मिलने वाला था वो मिल गया है। 7000 करोड़ रुपए से अधिक का ऑर्डर हासिल कर लिया है, जिसे बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट के रूप में भी जाना जाता है। इस दायरे में वाइड कट, एक स्टेशन, एक नदी पुल रखरखाव माना जाएगा और ये Mumbai Ahmedabad high speed rail का एक हिस्सा है, जिसे MAHSR भी कहा जाता है, जिसे bullet train project of India भी कहा जाता है। इसके लिए ठेका किसने हासिल किया है? L&T ने। लार्सन एंड टुब्रो की बात करें तो इसको CEO हैं SN Subramanian. इसकी स्थापना 7 फरवरी 1938 को मुंबई में की गई थी। कई लोग सोचते हैं कि भाई ये बाहर की कंपनी नहीं, जी नहीं, इंडियन कंपनी है ये। और इसके जो फाउंडर थे वो Henrik Hauck Larsen and Soren Christian Toubro थे, जिसकी, जिसके नाम से इनका नाम लार्सन एंड टुब्रो पड़ा है। टर्बो नहीं है, टुब, टब, टर, कुलो टर्बो बोल देते हैं, लार्सन एंड टर्बो, टर्बो बोल देते हैं, ये टुब्रो है, लार्सन एंड टुब्रो। अगली जानकारी, कांस फिल्म फेस्टिवल जो है उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। 2021 को मई से जुलाई 2021 में तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। पहले ये 11 से 22 मई 2021 तक निर्धारित किया गया था, लेकिन अब ये 6 से 17 जुलाई तक होगा। 2020 का संस्करण हो नहीं पाया था और अक्टूबर में एक साधारण घटना द्वारा इसको प्रतिस्थापित किया गया था और इसमें सिर्फ लघु लघु फिल्मों का प्रदर्शन किया गया था। कांस फिल्म फेस्टिवल को बात की जाए तो दुनिया में सबसे बड़ा फिल्म फेस्टिवल माना जाता है और यह फ्रांस के कांस में आयोजित किया जाता है। अगली जानकारी, थाईपुसम। थाईपुसम एक फेस्टिवल है जो तमिलनाडु में मनाया जाता है और अभी हाल ही में 28 जनवरी को यह तमिलनाडु में मनाया गया। आपसे यह पूछा जा सकता है कि थाईपुसम किस जगह का फेस्टिवल है, तो यह तमिलनाडु का है। This festival is celebrated in Tamil Nadu और ये भगवान सुब्रमण्यम की याद में मनाया जाता है। सुब्रमण्यम जो थे ये भगवान शिव के छोटे बेटे थे और this is the day when people with utmost faith, यानी कि इस टाइम पूजा वगैरह करते हैं और अपने शरीरों में इस तरीके के वो दागते वगैरह, जैसे इन्होंने कलश वगैरह टांग रखे हैं, तो अपने शरीर को कष्ट देते हुए भगवान सुब्रमण्यम की पूजा की जाती है। आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि थाई पूसम जो है ये गणेश चतुर्थी के दिन पूर्णिमा वाले दिन मनाया जाता है। तमिलनाडु में इसे मनाया गया 28 जनवरी को। तमिलनाडु के बारे में आपको जैसे बहुत सारी चीजें पता है, फिलहाल एक चीज जरूर अभी याद करिए, तमिलनाडु जो है उसको अभी हाल ही में राष्ट्रीय जल अवार्ड यानी कि नेशनल वाटर अवार्ड में पहला स्थान प्राप्त हुआ था। इसके अलावा यहाँ का प्रमुख डांस है भरतनाट्यम। सीएम है के आ, के पलानीस्वामी, मिल नहीं रहे हैं, कहाँ लिखे हुए हैं आप, अगर नहीं मिलते हैं तो कोई बात नहीं, आप याद रखो कि ई के पलानीस्वामी जो है वो वर्तमान समय में सीएम है और गवर्नर जो है वो बनवारी लाल पुरोहित है। ठीक है, बाकी का ये सारी जानकारी आप पढ़ लेना, मैं इसको स्किप कर रहा हूं क्योंकि सारी पुरानी जानकारी कुछ ऐसा नहीं है जी।
अगली जानकारी पर चलते हैं। ये है एम्बेसडर से जुड़ी हुई जानकारी। जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये है अजीत विनायक गुप्ते और ये है शुभदर्शनी त्रिपाठी। इन दोनों ही लोगों को अलग अलग देशों में अभी हाल ही में राजदूत नियुक्त किया गया है, यानी एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। अजीत विनायक गुप्ते को मिस्र में और शुभदर्शनी त्रिपाठी को कजाकिस्तान में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। बात किया जाए तो अजीत कुमार गुप्ते को मिस्र में और 1994 बैच के आईएफएस अधिकारी सुदर्शनी शुभदर्शनी त्रिपाठी को कजाकिस्तान गणराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। अभी वह उप महानिदेशक के भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद से यानी इंडियन कल्चरल काउंसिल से में डिप्टी डायरेक्टर के पद पर काम कर रही थी। एक एक करके बात करते हैं। कजाकिस्तान कहाँ है? कजाकिस्तान आप देख सकते हैं, इधर इंडिया है आपका। इंडिया से थोड़ा सा आप आगे जाओगे ये पाकिस्तान आपको मिलेगा। फिर पाकिस्तान का बॉर्डर ऊपर नहीं होना चाहिए, गलत दिखा रखा है इन्होंने। यहाँ पे इंडिया का ही बॉर्डर है, हाँ, तो इसके ऊपर जाओगे अफगानिस्तान मिलेगा, तजाकिस्तान मिलेगा, फिर किर्गिस्तान और फिर आप यहाँ पहुंचोगे कजाकिस्तान। कजाकिस्तान जो है यहाँ पर ये है बालकस लेक, ये बालकस लेक है, ये अरल सागर है, इसको याद रखना अरल सागर है, और ये है कैस्पियन सागर। क्या आप बता सकते हैं कि कैस्पियन सागर विश्व के कितने देशों के साथ सीमा बनाता है या कितने देश ऐसे हैं जो कैस्पियन सागर को टच करते हैं? तो आप इसे याद कर सकते हैं, कैस्पियन सागर के किनारे है कटरी। कटरी मतलब होता है किनारा, कटरी का मतलब हो गया, के का मतलब कजाकिस्तान, ए का मतलब अजरबैजान, अजरबैजान, टी का मतलब है तजाकिस्तान, सॉरी तुर्कमेनिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, are का मतलब है रशिया और आर का मतलब है रशिया और आई का मतलब है ईरान। इसको जरूर याद रखिएगा कैस्पियन सागर को। और ये खारे पानी की भाप की सबसे बड़ी झील है। कजाकिस्तान की राजधानी की अगर हम लोग बात करें तो भाई कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना नहीं है, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, अब इसका नाम हो गया है नूर सुल्तान। और कजाकिस्तान में मुद्रा क्या चलती है? टेंगे। कजाकिस्तान में मुद्रा चलती है टेंगे, ठेंगे दिखाएंगे टेंगे। इसी तरह से और भी जानकारी जल्दी जल्दी देख लीजिए। तुर्कमेनिस्तान की राजधानी है अशगाबात, उज्बेकिस्तान की राजधानी है ताशकंद, यहीं पर हमारे लाल बहादुर शास्त्री जी का डेथ हो गया था। और किर्गिस्तान की राजधानी है बिश्केक, कजाकिस्तान की हमने देखी ली। हाँ, तजाकिस्तान की राजधानी देख लीजिए टुसाम्बे। नीचे अफगानिस्तान है, आपको जरूर पता होगा अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है, ईरान की राजधानी तेहरान है। यहां पर देख लीजिए अजरबैजान की राजधानी बाकू है, रशिया की राजधानी मास्को है, और हमने सारे चेक ही कर लिए है ना, कटरी तो हो ही गया, कजाकिस्तान हो ही गया। तो यहां कौन भेजी गई है? शुभदर्शनी जी एज ए आपकी राजदूत के तौर पर भेजी गई हैं। अब बारी है मिस्र की। ये है अजीत विनायक गुप्ते जो कि मिस्र में भेजे गए हैं। ये है आपका मिस्र, और ये अफ्रीका का ऐसा कंट्री है जो मिडिल ईस्ट के साथ सीमा बनाता है। ये आपका लाल सागर है। लाल सागर से जोड़ने वाली, भूमध्य सागर को जोड़ने वाली जो नहर है उसका नाम है Suez canal, Suez canal. Egypt की बात करें तो लीबिया और सूडान के साथ ये सीमा बनाता है। इजिप्ट की राजधानी जो है कायरो, क्या है? इजिप्ट की राजधानी है कायरो। मुद्रा यहां पर चलती है इजिप्टियन पाउंड।
मुद्रा चलती है इजिप्टियन पाउंड। अगर आप देखें तो यहां पर एक स्ट्रेट आपको नजर आएगा जो आपका गल्फ ऑफ अडन यानी अडन की खाड़ी को भूमध्य सा, लाल सागर से जोड़ता है। और ये जो स्ट्रेट है इसका नाम है बाब अल मंदेब। बाब अल मंदेब जल संधि है जो आपकी अरब सागर से लाल सागर को जोड़ती है, इसको याद रख सकते हैं। और यहां पर भी एक स्ट्रेट है, ये जो स्ट्रेट है ये आपकी है होमरूज, स्ट्रेट ऑफ होमरूज, जो आपकी अरब सागर से पर्शियन गल्फ यानी कि फारस की खाड़ी को जोड़ती है, इसको याद रखिएगा जी। कायरो भी कह सकते हैं, मिस की राजधानी कायरा भी कह सकते हैं। Cairo is the best pronunciation word, Cairo ही पढ़िए वो ज्यादा बेटर है जी। अभी तक जितने भी एम्बेसडर पिछले 2020 में बनाए गए उन सबकी लिस्ट यहां पर है। अभी हाल ही में प्रदीप कुमार वर्मा को नीदरलैंड का नीदरलैंड में राजदूत के तौर पर नियुक्त किया गया था। देवयानी खोबरागड़े को कंबोडिया और विक्रम दोराईस्वामी को बांग्लादेश और रुद्रेंद्र टंडन को अफगानिस्तान का राजदूत नियुक्त किया गया था, भारत की तरफ से वो गए थे। इसमें से आपको कौन कौन याद होने जरूरी है? ब्रिटेन का जरूरी याद होना जरूरी है, गायत्री ईश्वर कुमार। कुवैत का जरूर याद रखिए, यूएसए का जरूर याद रखिए, नेपाल का याद रखिए, श्रीलंका का याद रखिए, मतलब जो रेड फॉर्म में है वो जरूर याद रखिए, ठीक है। रजनीश कुमार कह रहे हैं सर आप, मैं आपको सबसे ज्यादा लाइक करता हूं और आप मेरा नाम नहीं लेते। भाई हमको कैसे पता चलेगा आप सबसे ज्यादा लाइक करते हैं, कैसे पता चलेगा? हाउ. आइए वन लाइनर कर लेते हैं फटाफट, जल्दी जल्दी करते हैं। हाल ही में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा आया है? छियासीवां। हाल ही में लोवी इंस्टीट्यूट द्वारा नए कोरोना वायरस प्रदर्शन सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? छियासीवां। एसबीआई के एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? स्वामीनाथन जानकी रमन और अश्विनी कुमार तिवारी। और राष्ट्रीय समुद्री कछुआ कार्य योजना किसके द्वारा प्रकाशित की गई या जारी की गई? प्रकाश जावड़ेकर द्वारा। धनलक्ष्मी बैंक बोर्ड ने किसे अपना एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्ति की मंजूरी दी है? तो जेके सिवन। और हाल ही में कांस फिल्म फेस्टिवल 2021 कब तक के लिए स्थगित कर दिया गया है? जुलाई 2021 के लिए। उत्तर प्रदेश देश का पहला चमड़ा पार्क कहां पर स्थापित करेगा? कानपुर में। और हाल ही में किसके द्वारा भ्रामक विज्ञापनों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए एक पहल शुरू की गई है? एएससीआई यानी कि advertising standard council of India. मुख्यालय कहां है? मुंबई में। बुलेट ट्रेन परियोजना का हिस्सा बनाने के लिए 7000 करोड़ रुपए का ऑर्डर किसने हासिल किया है? Larsen and Toubro. हाल ही में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार सूचकांक में भारत को कौन सा हासिल स्थान हासिल हुआ है? 86। हाल ही में लोवी इंस्टीट्यूट द्वारा जारी नए कोरोना वायरस सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? 86। दोनों में ही 86 है।
एसबीआई के एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोनों को, स्वामीनाथन जानकी रमन और अश्विनी कुमार तिवारी। राष्ट्रीय समुद्री कछुआ कार्य योजना किसके द्वारा लाई गई है? प्रकाश जावड़ेकर जी द्वारा। और धनलक्ष्मी बैंक के बोर्ड ने अपने किसे अपना एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्ति को मंजूरी दी है? तो वो है जेके सिवान। हाल ही में कांस फिल्म फेस्टिवल 2021 कब तक के लिए स्थगित कर दिया गया है? जुलाई 2021 के लिए। एशिया प्रशांत मध्य एशिया और अप्रसार पर हाउस फॉरेन समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे फिर से चुना गया है? वो है अमी बेरा। अमी बेरा का याद रखिएगा, ये भारतीय मूल के प्रसिद्ध अमेरिकी हैं जिन्हें अभी हाल ही में एक अपॉइंटमेंट हुआ है Asia the Pacific Central Asia non proliferation, यानी कि परमाणु अप्रसार के लिए इनका प्रसार ना हो सके उसके लिए अमी बेरा को चुना गया। ये नाम जरूर याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश में देश का पहला चमड़ा पार्क कहां स्थापित किया जाएगा? कानपुर में। हाल ही में किसके द्वारा भ्रामक विज्ञापनों द्वारा जागरूकता बढ़ाने के लिए चुप मत बैठो नाम की पहल शुरू की गई है? एएससी द्वारा, एएससीआई द्वारा। और बुलेट ट्रेन परियोजना का हिस्सा बनाने के लिए 7000 करोड़ रुपए का ऑर्डर हासिल किया है एलएनटी ने। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट Current Affairs और उम्मीद करता हूं ये Current Affairs आपको पसंद आए होंगे। अभी के लिए इतना ही रख, रखते हैं और मिलते हैं कल। उससे पहले आज रात आपसे मुलाकात होगी। अगर आप रीजनिंग पढ़ना चाहते हैं, एकदम दमदार तरीके से प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो रात के 9 बजे आना मत भूलिएगा। और आप सभी से गुजारिश है कि आप सभी आइएगा, है ना। लाइक करते हो हर क्लास में आया करो रजनीश जी, हर क्लास में तो आते नहीं हो, आया करो भाई सब लोग। चलिए फिलहाल आज के लिए इतना ही रखते हैं जी। हाँ आज शहीद दिवस है यार, मैं तो भूल ही गया था, आज शहीद दिवस है, शहीदी दिवस। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, bye bye. याद रखिएगा 30 जनवरी शहीद दिवस मनाया जाता है। एक कौन डिसलाइक मार दिया यार, मत मारा करो यार डिसलाइक, मानते नहीं हो तुम लोग, गरीब आदमी को परेशान करते रहते हो हमेशा। चलो बाय बाय।